Hello friends, welcome to Unacademy. I am Shivam Chahal. दोस्तों UPPSC मेंस के लिए 2017 के लिए डिफेंस स्टडी ऑप्शनल को मैं कंप्लीट करा रहा हूँ। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy पे। और आज का जो हमारा लेक्चर है उसमें देखेंगे यूएन रिफॉर्म्स के बारे में, इंपॉर्टेंट है UPPSC मेंस के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र परिषद में सुधार आवश्यक क्यों और उसकी चुनौतियाँ क्या हैं, उसको हम बेसिकली देख लेते हैं। तो देखिए, पहले देख लें कि आवश्यकता इसकी क्यों है। तो देखिए, युद्धोपरांत बनाई गई संयुक्त राष्ट्र परिषद, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ 1945 की, वास्तव में उन परिवर्तनों को प्रतिबिंबित नहीं करता जो शीत युद्ध के अंत के बाद अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में सामने आए हैं। तो देखिए, इसका गठन हुआ था 1945 में। क्यों? क्योंकि world war 2 खत्म हो चुका था। उसके बाद में विश्व में शांति के लिए, उसके बाद में शीत युद्ध की समाप्ति हो गई 1990 में। उसके बाद में आज का जो प्रति, जो परिदृश्य है उसमें ये चीज जो है कहीं भी फिट नहीं बैठती, ठीक है। उसके बहुत से कारण हैं, जैसे उपनिवेशवाद के युग से उत्तर उपनिवेशवादी स्वतंत्र राज्यों में परिवर्तन के साथ विश्व में शक्ति के पुनर्वितरण और नए सत्रह केंद्रों का उदय हुआ है, ठीक है। एक टाइम था जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर फिनिश हुआ था, तब मेन जो पावर थे, जैसे जर्मनी तो पूरी तरह से बर्बाद हो ही गया था, लेकिन फ्रांस, यूएसए, अमेरिका और ब्रिटेन, ठीक है, ये तो मेन पावर थे ही। उसके बाद में जापान भी पूरी तरह से टूटा, जर्मनी भी टूटा। नए केंद्र, जैसे पहले यूरोप में किसका वर्चस्व था, ब्रिटेन था, ब्रिटेन के सामने कोई भी नहीं था, लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, यूएस जो है उभर के आया, रशिया पूरी तरह से उभर के आया। तो बाद में यूएस और रशिया का कन्फ्लिक्ट चलता रहा, लेकिन शीत युद्ध की जो समाप्ति हुई उसके बाद वो चीज़ भी खत्म हो गई, मतलब एक, एक ही वर्ल्ड लीडर रह गया। तो ये सारी चीजें जो हैं शांति के लिए सभी लोगों के साथ, सभी लोग मिल के बैठ के शांति स्थापित करें, ठीक है, दुनिया को खुशहाल बनाएं, इस तरह की एक चीज थी, लेकिन वो आज के समय में वो कहीं दिखाई नहीं देता दूर दूर तक। उसके बाद में स्थायी सदस्यों के बीच भू राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को वैश्विक संकट से निपटने के लिए प्रभावी तंत्रों को विश्वास, जो प्रभावी तंत्रों का विश्वास करने से इसको रोका है। उसका एग्जाम्पल मैं आपको दे सकता हूँ। सीरिया में क्या हुआ था, रासायनिक बमों के लेके अमेरिका और रशिया दोनों आमने सामने आ गए, ठीक है, वहां पर वीटो हो गया। तो अब ये देख रहे थे कि जो P5 वाले लोग हैं, जो वहां परमानेंट मेंबर हैं, उनके बीच ही एक मत नहीं है वो किसी भी चीज को लेके, किसी भी कार्य को करने के लिए, तो दुनिया में जो विश्व में शांति कैसे स्थापित हो इसके द्वारा, ठीक है, जो इसका मेन मोटो था, यहाँ पर ये विफल हो रहे थे। तो उसमें दिखा रहा है कि आवश्यकता इसकी क्यों पड़ रही है। उसके बाद में भारत ये मानता है कि वैश्विक क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्र में लोकतंत्र का अभाव प्रभावी बहुपक्षीयता को रोकता है। जाहिर सी बात है, एक एग्जाम्पल के तौर पर आप ले लीजिए कि जितनी दुनिया की संख्या है उसमें सिर्फ 10% के लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाले पाँच लोग वहाँ बैठे हुए हैं, और जबकि 90% जो दुनिया की एक तरह से जनता है उसके हाथ में कोई वीटो पावर नहीं है। तो यहाँ ये कौन सा लोकतंत्र स्थापित हुआ, यहाँ पर ये कौन सा लोकतंत्र है, ठीक है। तो इस चीज को एकदम फेल होता है ये। जटिल वैश्विक परिदृश्य, राष्ट्रों के बीच सशस्त्र संघर्ष पीछे छूट गए हैं और उनकी जगह सदस्य राष्ट्रों के बीच अधिकाधिक भागीदारी और समन्वय युक्त आधुनिक शांति और सुरक्षा की संबंधी की विचारधारा विचारों ने उसकी जगह ले ली है। देखिए बेसिकली होता क्या था, पहले एक दूसरे के ऊपर डायरेक्टली लड़ाई करने को तैयार रहते थे सब, तो उन्होंने कहा था कि एक ऐसा मंच बनेगा जहाँ सभी लोग मिलजुल के बैठेंगे, तो वहाँ पर अगर कोई अटैक होगा या कोई बात होगी तो उसको शांति से उसको सुलझा लिया जाएगा। लेकिन अब क्या है कि अब सभी देश एक दूसरे के साथ अच्छे खासे संबंध रखते हैं। जैसे पहली बार एग्जाम्पल के तौर में क्यूबा संकट जब हुआ था तब हॉटलाइन स्थापित की गई थी रशिया के बीच में और यूएस के बीच में, ठीक है। अब बहुत से ऐसे देश हैं जहाँ जिनके बीच में हॉटलाइन स्थापित की जाती है, India चाइना के बीच में भी है, India यूएसए के बीच में भी है। तो कोई भी कार्य करने से, जैसे युद्ध से संबंधित या कोई भी आक्रामक रणनीति अपनाने से पहले वो देश एक दूसरे से बात कर लेते हैं, ठीक है। तो उस तरह का माध्यम भी अब इसके थ्रू नहीं रहा। बाद में सबसे बड़ी बात है प्रतिनिधित्व की कमी। सबसे बड़ी बात है अफ्रीका महाद्वीप से कोई स्थायी सदस्य नहीं है। जो महाद्वीप दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है उससे कोई भी प्रतिनिधि जो है यूएन में परमानेंट मेंबर की सीट पर नहीं बैठा हुआ है, ठीक है। तो ये बहुत बड़े कुछ कारण है जिससे आवश्यक है कि इसमें रिफॉर्म होना चाहिए। उसका देखते हैं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की सीट के लिए भारत का तर्क क्या है, ठीक है। भारत किस लॉजिक के थ्रू अपने सीट को माँगता है। ये विश्व का सर्वाधिक विशाल लोकतंत्र है। अगर लोकतांत्रिक बात की जाती है यूएन में तो India का पक्ष तो सबसे मजबूत है। उसके बाद में एशिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भी भारत है। मुस्लिम राष्ट्रों द्वारा भारत पर अपेक्षाकृत अधिक विश्वास किया जाता है, जैसे कि हमारे सारी ईरान, इराक या बाकी जो कंट्रीज हैं उनके साथ हमारे जो संबंध हैं उनको देख लीजिए आप। सुरक्षा परिषद के पास संभवतः चीन के अतिरिक्त मध्य पूर्व में वार्ता हेतु भारत के रूप में एक अन्य विकल्प भी मौजूद हो जाएगा। एक चीज देखने वाली है कि किसी भी जो मुस्लिम राष्ट्र हो गया उसके द्वारा उसके उनका प्रतिनिधित्व जो है यूएन में नहीं होता, ठीक है। तो इस सबसे भारत का एक जो है यहाँ भी पक्ष मजबूत हो जाता है। भारत संयुक्त राष्ट्र के संस्थापक सदस्यों में से है, ये चीज भी एक महत्वपूर्ण पक्ष है। भारतीय सेना संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन में मिशन की स्थापना के बाद से ही सबसे बड़ी योगदान करता है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिस संस्था के लिए हम इतना सब कुछ करते हैं वहां पर हमारी जो अगर हम सीट की मांग करते हैं तो वो कोई गलत नहीं है। उसके साथ में भारत द्वारा अनेक संयुक्त राष्ट्र अंगों जैसे संयुक्त राष्ट्र democracy fund इत्यादि में नियमित रूप से दान देने के साथ ही ये संयुक्त राष्ट्र को सर्वाधिक वित्तीय जो योगदान है उन उन देने वाले देशों में भारत की जो है अच्छी रैंकिंग में आता है, ठीक है। तो ये सारे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो हमारी परमानेंट सीट के लिए हमें जो है एक मजबूत आधार प्रदान करते हैं।
गुट निरपेक्ष आंदोलन जैसे पहलुओं के कारण ऐतिहासिक रूप से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में भारत की छवि विश्व शांति के पक्षधर और संघर्षों के विरोधी के रूप में रही है, जो मेन एक तरह से फीचर है यूएन का, ठीक है। तो ये सारे कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, एक महत्वपूर्ण आधार प्रदान करते हैं भारत की जो है संयुक्त राष्ट्र में सुरक्षा परिषद में परमानेंट सीट के लिए। सुधार के लिए चुनौतियाँ, क्या ऐसी चुनौतियाँ हैं जो सुधार में आ रही हैं? तो देखिए, संयुक्त राष्ट्र द्वारा अपनी वैधता खोने, खोते जाना। अब उसका मेन यहाँ पर कारण क्या है, जैसे मैंने बताया था आपको कि वहाँ पर जो मेन परमानेंट सीट वाले जो लोग हैं वही एक दूसरे के बीच में वीटो पावर एक दूसरे के खिलाफ लगा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आता है कि इसकी कोई ये अपनी वैधता ही एक तरह से खोते जा रहे हैं। तो भारत अगर इनकी सदस्यता ले भी, इसकी सदस्यता अगर भारत को मिल भी जाती है परमानेंट सीट की, तो उसमें क्या वैसा बदलाव लेके आ जाएगा, क्योंकि भारत फंडिंग करता है और जो है सैन्य जो जितने भी मिशन होते हैं उनमें अपनी सेना भेजता है, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं तब भी यूएस का दबदबा, क्योंकि सबसे ज़्यादा फंडिंग उसका है, सबसे ज़्यादा सैनिक उसके हैं, और वो सारे मिशन या कोई भी ऐसा कार्य होता है उसको अपने फायदे के हिसाब से मोड़ लेता है, ठीक है। तो भारत अगर इसका एक सदस्य बन भी जाता है, यूएन परमानेंट सीट मिल भी जाती है, तो ऐसा कौन सा बदलाव आ जाएगा उसमें, ठीक है। तो ये चुनौतियों में ये जो है भारत के जो जो कुछ बुद्धिजीवी हैं तो वो एक बात भी कहते हैं, इनका भी एक पक्ष है। बहुपक्षीय संस्था में भारत का प्रदर्शन, बहुपक्षीय संस्थाओं में बातचीत के दौरान भारत पर कई सदस्यों द्वारा बड़ी बाधाओं के रूप में, जैसे हमारी एनएसजी की जो संस्था है उसके लिए कई देशों ने जो है वोट नहीं किया, तो ये सारे कारण जो है बहुपक्षीय जो संस्था है उनमें आता है भारत के सामने। P5 जो परमानेंट सेंटर जो वाले जो लोग हैं वो यथास्थिति चाहते हैं, ठीक है, वो इसमें किसी भी तरह का संशोधन के पक्ष में नहीं है, ठीक है। तो एक सबसे बड़ा यही चुनौती है कि जो लोग अंदर बैठे हुए हैं जिनके पास में वीटो पावर है, वो तो चाहते ही नहीं कि इसमें लोकतंत्र जो है और बढ़ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये सबसे बड़ी समस्या सामने आती है। उसके बाद में देखिए बेसिकली यह देखते हैं कंक्लूजन में कि हम कर क्या सकते हैं, आगे की क्या रहा है। तो देखिए दो चीज़ें हैं कि सुधार प्रक्रिया को तीव्र गति प्रदान करने के लिए जी फोर, जी फोर आप जानते हैं जी फोर में कौन आता है, आपको बता दूं, इसमें आता है ब्राजील, जर्मनी, जापान और India, ठीक है। इन चार देशों ने मिलके जो है जी फोर बनाया, और जी फोर का जो मेन काम है वो यही है कि यूएन में परमानेंट सीट को लेना, ठीक है, और उसके या उसमें लोकतंत्र की बहाली के लिए और भी देशों को जो है शामिल किया जाए। तब उन्होंने क्या किया है कि इसमें सुधार की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए, जैसे कुछ परमानेंट जो मेंबर हैं उन्होंने बोला कि आप मेंबरशिप हमारी ले लीजिए, ठीक है, परमानेंट आप जो है सदस्य बन जाइए उसके, लेकिन हम आपको वीटो पावर नहीं देंगे, ठीक है। तब ये जो जी फोर संस्था है, इन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, आप हमें वीटो पावर मत दीजिए, लेकिन कम से कम आप हमें उसका जो है परमानेंट मेंबर तो बनाइए। तो अब यहाँ पर एक तो सौदेबाजी चिप के रूप में इस चीज़ को लिया गया है कि पहले आपको जो है परमानेंट मेंबर बनाया जाएगा, लेकिन आपको वीटो पावर नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा आगे बढ़ी है। उसके बाद में परिषद को और अधिक प्रतिनिधिक और लोकतांत्रिक बनाने के लिए परिषद का सार्थक सुधार अपरिहार्य है, ताकि ये शांति और सुरक्षा, संधारणीय विकास और मानव अधिकारों की चुनौतियों हेतु व्यापक समन्वित और सुसंगत दृष्टिकोण अपनाने में सक्षम हो सके। यानी कि जिस चीज़ की शुरुआत विश्व में शांति के लिए की गई और वहाँ पर सभी लोगों का प्रतिनिधित्व हो, सभी लोग वहाँ पर चुन के जाएं, सबके प्रतिनिधि वहाँ पर हो और इससे मिल बैठ के सब लोग किसी बात पे चर्चा करें, एक राय मत हो, तो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो बाकी जो लोग हैं उनको इसमें शामिल किया जाए, सुधार किया जाए, उसको एक लोकतांत्रिक प्रणाली जो है, लोकतांत्रिक परिवेश वहाँ पर निर्मित किया जाए। तो ये सारे सुधार हैं जो यूएन में होने चाहिए।